कि मस्कार दोस्तों और प्यारे किसान बाई, स्वागत आपका गोधरा फार्मिंग पर एक नए वीडियो में तो किसान साथ यह गयों की फसल में कौन नहीं चाहता उसे ज्यादा से ज्यादा पैदावार मिले ज्यादा से ज्यादा जो मुनाफा मिले यह परति एक्टर जैसे 80 से पिच्चा सी क्वेंटल तक पैदावार मिले परन्तु दोस्तों किसान भाई को जो गयों की वेराइटी यानि गयों के जो बीज की किस्मों में गडबड कर देते हैं गयों के साधा रणया डूप्लिकेट बीज हो थमा देते और किसान भाई को जो है मन्चा उत्पादन नह कमा सकते हैं तो चलिए जानते हैं पूरी जानकारी की कौन सी किस्म को बहने का उचित समय क्या है कितने दिन पकर त्यार हो जाती है कितने क्वेंटल तक वह जो उत्पादन देती है तो शुरू करने से पहले कुछ जारी से नए किसान भाईयों से रिक्वेस्ट है कि वी डबलू 222 के नाम से भी जाना जाता है इस किस्म की जो गुवाई का उचित समय हो 25 अक्टमबर से 25 नवंबर के बीच होता है इस किस्म की जो रोटी है आपको बहुत ही पोस्टिक होने के साथ साथ एक स्वादिश्ट भी होती है गेंग की यह किस्म जो है 143 दिन में कट हैं गेंगारों की किस्म वह करण वंदना गेंग की यह नई किस्म जिसे आप डी बीडबलु 187 के नाम से भी जाना जाता है गेंगत की यह किस्म जो है आप 120 दिन में कटाई के लिए त्यार हो जाती है इस किस्म से किसंग बाइव न जो है 55 प्रति अक्टर पैदावार और उत्राखंड छेतर में की जाती है इस किस्म की बुवाई के लिए आप 5 नवंबर से 25 नवंबर का महीना है वो सही होता है इस किस्म से किसां 57 से 87 टेंटल परती एक्टर पैदावर प्राप्त कर अच्छा मुनफ़ा कमा सकते हैं किसां साथ यो गैयों की अगली वेराइटी गैयों की सबसे बड़ी खासियत दोस्तों यह है कि इस किस्म में प्रोटीन की मात्रा अन्य किस्म के मुकाबले सबसे अधिक पाई जाती है किसान भाई यह थी गेओं की जो पांच किस्मों के बारे में जानकारी आप कौन सी किस्म पसंद करते हैं वो तो आप पर निर्बर है और ऐसे ही खेतिवाड़ी से संब्दी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और दोस्तों वीडियो कैसा ल बुले जै जवान जै किसान धन्यवाद दोस्तों